बाईया एक प्रार्थना करूं कहो यदि में रण भूमे में मारा गया तो समझ लेना फिर उन्हें कोई नहीं चीच सकता तब श्री राम को भगवान मानकर उनकी शरण में चले जाईएगा जिससे हमारा कुल समूल नश्ट होने से बच जाए और आपका राज अकंटक हो जाए प्राणी जब अपने कुटुम्भी जनों के साथ बैटकर आश्वरी भोगता है तब ही वह प्रसंद्न और संतुष्ट हो जाता है यदि तुम जैसे भाई नहीं रहे तो तीरों लोकों का सामराज रावन के लिए किस काम का भाई, भाईएों के बेटे, अपने बेटे मरवा के कैसे आश्वरी भोग सकेगा रावन जाओ को मकरान, मत्यू की बात मत करो युट्म की बात करो, युट्वेज़ की बात करो रावन मिट जाएगा परन तु जुकेगा नहीं त्रिलोकेश्वर जिस राम का तुम साथ दे रहे हो वह राम भी देख लेगा कि रावन के साथ जुद्ध करना कितना दुश्कार कार्य है यदि जीवित रहा तो आज आकर फिर तुम्हारे दर्शन करूगा हम वही बलवान रावन हैं जिनकी भुजाओं की लीला कैलाश परवज जानता है हमारी शुर्वीरता को उमापती महदेव जीन स्विकार की अपने शीष रुपी पुष्प चड़ा चड़ा कर हमने जिसकी पूजा की हमारी भुजाओं का पराक्रम दिकपाल जानते हैं हमारी चाती की कठोरता को दशो दिशाओं के हाथी जानते हैं उन दिगजों के दार इस चाती से टकरा टकरा कर तूप रहे हम वही जगप्रसित प्रतापी रावण हैं जिसके चलने से प्रत्वी इस प्रकाल डोलती है जैसे नाव में कोई हाथी सवार बगा दानवेश्वर लगता है आप हमारी माननेता को मिटाने की ठान कराए हैं जिस अखिलेश्वर का उतार मान आप हमें उसके सन्मुक जुकाने आये हैं स्वयम उस साक्षाव वईकुन्ठेश्वर विष्टू के सामने भी अम नहीं जुके उसके सुदर्शिन चक्र का प्रहार हमें तिल भर भी जुका नहीं सका तो उसका उतार हमारे लिए किस गिंत झाल